गाइस, मैं फिल्मी मैन और आपका स्वागत है मेरे चैनल पे FilmastraVerse में। थंबनेल आपने जरूर देख लिया होगा। तो इस वीडियो में मैं कोई फिल्म के बारे में रिव्यू नहीं करने वाला हूं और गाइस ये कोई स्क्रिप्टेड वीडियो नहीं है, तो अगर कुछ शब्दों का हेर फेर हो जाएगा तो मुझे माफ़ कर देना। तो गाइस आपको मैं बता दूं, अगर आपको इस कंट्रोवर्सी के बारे में पता नहीं है तो ये कंट्रोवर्सी तीन बड़े कंटेंट क्रिएटर के बीच में है, shwetabh gangwar, संदीप महेश्वरी और PrakharkePravachan। तीनों काफ़ी अच्छे चैनल हैं, मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, मोटिवेशन की बात करते हैं, पर्सपेक्टिव की बात करते हैं। तो तीनों ही अपने ही फील्ड में बहुत अच्छे चैनल हैं, बहुत ही अच्छी बातें करते हैं, बहुत हेल्प किया ऑडियंस को। एंड अच्छा होता कि आइडियोलॉजिकल बैटल होती तो ज़्यादा अच्छा होता, बट ये चीज़ें लीगली जाने लगी इधर उधर, एस्केलेट हो गई। और हुआ यूँ कि संदीप जी ने एक वीडियो बनाया था पावर ऑफ इंडियन कल्चर, उन्होंने वीडियो डाला, एक श्वेताभ ने उस पर रिएक्ट कर दिया, संदीप जी को पसंद नहीं आया तो उन्होंने कहा वीडियो को डिलीट कर दो, तो श्वेताभ ने डिलीट कर दिया, बात यहाँ ख़त्म हो गई। प्रखर ने डिलीटेड वीडियो पर रिएक्शन दे दिया और ये बात संदीप जी को बिल्कुल पसंद नहीं आई। उन्होंने I don't know किस उसमें आके मास रिपोर्टिंग के लिए कह दिया कि इसको मास रिपोर्टिंग किया जाए, और काफ़ी आलोचना हुई, काफ़ी क्रिटिसिज्म हुआ उनका, संदीप जी का। उनकी ऑडियंस ने भी उनका क्रिटिसाइज़ किया, मैंने भी उन पर वीडियो बनाया था तो मुझे भी बहुत पसंद नहीं आई थी ये बात, क्योंकि यूट्यूब एक इंडिपेंडेंट प्लेटफॉर्म है, हर कोई अपनी बात रखना चाहता है, इसलिए भी, और यही चीज़ बहुत गलत हुई थी। तो प्रखर के साइड में एक सेंटिमेंट जा चुका था और इसीलिए वो फाइट कर रहा था कि भाई मुझे अलाउ किया जाए, मैं अपने यूट्यूब चैनल पे जो भी करूं वो मुझे अलाउ किया जाए, इसी के लिए वो फाइट कर रहा था। बट हुआ यूं, जब श्वेताभ की एंट्री हुई, श्वेताभ ने अपने पर्सपेक्टिव दिया, अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया कि किस चीज़ों से वो गुजर रहे हैं। एंड यार कोई इंसानियत भी होती है, इंसानियत नाम की चीज़ भी होती है, हर एक यूट्यूब कर रहा है सब, और जो भी लोग यूट्यूब कर रहे हैं उनकी पर्सनल लाइफ भी होती है, पर्सनल ज़िंदगी भी होती है, और कंट्रोवर्सी और ये सब चलती रहती है, आज है कल होती है, बट हर इंसान की एक पर्सनल लाइफ होती है, उसकी लाइफ में कुछ ना कुछ चल रहा होता है और हर कोई स्ट्रगल कर रहा है अपनी ज़िंदगी में। बट यहाँ पे एक कंटेंट क्रिएटर ने एक दूसरे कंटेंट क्रिएटर पे दो करोड़ का लॉ सूट फाइल करा। ये I think YouTube की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ होगा कि किसी कंटेंट क्रिएटर इतना सीरियस हो गया उसने लॉ सूट फाइल कर दिया, क्योंकि एक अनसेड एक एक तरह से हमारे बीच में कंटेंट क्रिएटर के बीच में एक अंडरस्टैंडिंग होती है कि भाई कितनी भी चीज़ अगली हो जाती है, कोई भी बंदा कि, किसी पे किसी भी कंटेंट क्रिएटर पे इतना नहीं हो जाएगा कि वो फाइल ही कर देगा। और ऐसा शायद किसी भी इंटरनेशनल कम्युनिटी में भी, यूट्यूब की कम्युनिटी में ऐसा हुआ नहीं होगा, यहाँ पे हुआ है, जो बहुत ही डेंजरस है। क्योंकि यार आप लोग, आप यूट्यूब के रिव्यू देखते होगे, आप बॉलीवुड के रिव्यू देते होगे, मैं भी रिव्यू करता हूँ बॉलीवुड के फिल्मों के। यार अगर मान लो किसी को यार पसंद नहीं आया मेरे रिव्यू और किसी बंदे ने, किसी डायरेक्टर ने, किसी ने भी और कह दिया कि भाई इस पे करो भाई इसको, इसकी वॉइस बंद करो, तो ये तो भाई ऐसे तो यार ये प्लेटफॉर्म चलेगा ही नहीं। आज जो पावर देखो यार कि बॉलीवुड में चेंजेस जो आ रहे हैं, कि क्यों आए हैं ये भाई। ऑडियंस रिव्यू देखती है पहले, फिर देखने जाती है फिल्म। और आजकल हर कोई रिव्यू देता है, हर कोई अपना पर्सपेक्टिव देता है। इस प्लेटफॉर्म की ब्यूटी यही रही है। आज से 10 साल पहले जब यूट्यूब एग्जिस्ट नहीं करता था, मैं उस जनरेशन से आता हूँ भाई, जब प्राइवेट प्लेयर्स होते थे, जो प्राइवेट चैनल्स होते थे, वो किस तरह से मैनिपुलेटिव चीज़ें दिखाते थे ऑडियंस को, और कोई पर्सपेक्टिव होता ही नहीं था, बस एक स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू होता था बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ का, बड़े बड़े पॉलिटिशियंस का, वो ही चलता था। बट यहाँ पे यूट्यूब ने इतना बड़ा हमें प्लेटफॉर्म मिला है लोगों का, आप उसको ही डिस्ट्रॉय कर दोगे। अगर हर किसी के दिमाग में ये रहेगा कि भाई कल को कोई कंटेंट क्रिएटर मुझ पे लॉ सूट फाइल ना कर दे तो मैं चुप रहता हूँ, तो भाई ये तो ब्यूटी खत्म हो जाएगी यूट्यूब की। तो यार seriously this is completely unethical. ये जो भी है गलत बात है यार, ये जो हुआ है गलत हुआ है। और कोई भी दूसरे कंटेंट क्रिएटर को यार इस तरह से किसी पे लॉ सूट कर देना, वो भी ऐसे टाइम पे कि यार कोई वनरेबल हो, इतनी ख़राब सिचुएशन में हो, तो यहाँ पे यार ये चीज़ बिल्कुल गलत है। यहाँ पे संदीप सर ने जब ये चीज़ करी थी किसी एक कंटेंट क्रिएटर के साथ अपनी पावर यूज़ करी थी, यहाँ पे उन्होंने लोगों लोगों ने उनको रोका था, उनको क्रिटिसाइज़ किया था और उन्होंने समझा था उस चीज़ को। संदीप जी ने सॉरी बोला उस चीज़ के लिए। बट यहाँ पे तो यार आप पूरे एरोगेंस में हो यार कि भाई मेरा सच सच है, बाकी सब भाड़ में गए। और यार ये तीनों कंट्रोवर्सी भी हटा दो अगर, यूट्यूब प्लेटफॉर्म भाई हमारा ये प्लेटफॉर्म है, इंडिया के कल्चर में ये जा चुका है। इस ये बात श्वेताभ की वीडियो में जो उसने डाला है उसमें ये बात बोली है, बिल्कुल एग्री करता हूँ इस बात में कि भाई यूट्यूब एक इतना इंडिपेंडेंट पावरफुल प्लेटफॉर्म हमें मिला है कि मैं घर बैठ के भाई अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सकता हूँ, किसी के बारे में बात कर सकता हूँ, किसी के बारे में कुछ भी इंडिपेंडेंटली कह सकता हूँ। अगर ये दिमाग किसी के कंटेंट क्रिएटर के में आ गया ना कि भाई मैं ये नहीं बोलूँगा क्योंकि यार वो अफेंड हो जाएगा, तो guys this is completely unethical और मैं इसके सख्त खिलाफ हूँ। हमें अपने कम्युनिटी को, यूट्यूब को बचाना है और मैं स्टैंड लेता हूँ उस पर कि SaveYoutubeIndia, SaveFreedomofSpeech and this is completely unethical. और ये केस, ये सब फालतू चीज़ें नहीं होनी चाहिए यूट्यूब पे। और रिक्वेस्ट करूँगा उस कंटेंट क्रिएटर से कि भाई आप वापस लो केस और ये सब चीज़ें आप इग्नोर भी कर सकते हो। इसका सिंपल सोल्यूशन ये होता है कि आप इग्नोर कर दो भाई, हर चीज़ पर रिएक्शन देने की ज़रूरत नहीं होती है। आपके अगर कंट्रोवर्सी चल रही है यार उसको let go कर दो कुछ चीज़ें, तो वो होता तो ज़्यादा बेटर रहता, इतना अगली नहीं होती। एनीवेज गाइस, तो गाइस मैं वीडियो को यहीं एंड करता हूँ और आशा करता हूँ कोई भी बड़ा कंटेंट क्रिएटर हो या छोटा कंटेंट क्रिएटर हो, उसके दिमाग में ये चीज़ ना आई कि भाई अगर मैं ये यूट्यूब में बना रहा हूँ तो ये इससे ऑफेंड ना हो जाए तो नहीं बनाता हूँ, चुप रहता हूँ। तो भाई ख़त्म, यूट्यूब ख़त्म है फिर। जो आप बड़े बड़े आपके जो आप जिनको पसंद करते हो ना, बड़े बड़े रोस्टर और इतने बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ बने हैं यूट्यूब में, ये नहीं आएंगे फिर भाई, ये नहीं होगा, ख़त्म हो जाएगा पूरी तरह से। तो गाइस आशा करता हूँ कि भाई कंटेंट क्रिएटर के दिमाग में ऐसा चीज़ें ना आए कि लॉ सूट फाइल करना पड़े। यार चिल रहा हो भाई, क्या प्रॉब्लम है? यूट्यूब एक गेम है, स्पोर्ट्समैनशिप की तरह रखा करो चीज़ें, और इतना सीरियस होने की कोई ज़रूरत नहीं है कि भाई तुम्हें लॉ सूट करना पड़ जाए। ठीक है भाई, यूट्यूब इतना अच्छा प्लेटफॉर्म मिला है तो प्लीज़ इसकी रिस्पेक्ट रखो यार, और प्लीज़ डिस्ट्रॉय मत करो यार इसको, यूट्यूब को भाई।